दोस्तों ये है Mahindra X U V five double O W four model, दो हज़ार चौदह का मॉडल है और ये डीजल कार है। और दोस्तों ये कार हमारे पास में आई है हमारी यूट्यूब वीडियो देखकर उत्तर प्रदेश में सिकंदराबाद से। सिकंदराबाद जो है बुलंदशहर के पास है और गाज़ियाबाद के नज़दीक है। तो ये हमारे यूट्यूब वीडियो देखकर हमारे पास काम होने के लिए आई है दोस्तों। और इस एक्स you we में हम सभी काम करवाने वाले हैं, जैसे कि इसका क्लच का भी काम होने वाला है। तो क्लच की वीडियो हम पूरी नहीं दिखा पाएंगे क्योंकि इससे पहले हमने ऑलरेडी क्लच की काफ़ी सारी वीडियो अपने चैनल पर डाल चुके हैं। और ये कार में हम करेंगे ब्रेक का काम, क्योंकि इसके ब्रेक की पकड़ ठीक से नहीं आ रही है। तो ये खास करके हमारे पास ब्रेक के लिए आई है। तो अभी अभी थोड़ा टाइम पहले ही, ज़्यादा से ज़्यादा एक महीना भी नहीं हुआ अभी ब्रेक का काम कराया था। और ब्रेक का काम कराने के बाद में भी इसमें ब्रेक की पकड़ नहीं आ रही थी। और फिर इन्होंने हमारी यूट्यूब वीडियो देखी और हमारे पास में अपनी गाड़ी बनवाने के लिए लेकर आए हैं सिकंदराबाद से, जो कि हमारे तहसील आंवला ज़िला बरेली से करीब एक सौ अस्सी किलोमीटर दूर है। तो एक सौ अस्सी किलोमीटर दूर से हमारे पास अपनी गाड़ी बनवाने के लिए लेकर आए हैं। और इसके जो ब्रेक पैड ये आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर, तो ये इसके brake brake disc pad disc pad हैं। और ये डिस्क पैड जो हैं अभी अभी एक महीना पहले ही डलवाए थे। और इसमें क्या हुआ था, ये बॉश के ओरिजिनल पैड हैं, तो इसको ब्रेक पैड लगाने से पहले डिस्क पे नहीं चेक किया कि इसमें लाइनिंग है या गड्ढे हैं, ऐसे ही पैड लगा दिए। तो उसकी पकड़ जो है वो ठीक से नहीं आ रही, क्योंकि जब तक डिस्क का फेस और इस पैड का फेस, ये जो मैं दिखा रहा हूँ आपको, इसका फेस जब तक बिल्कुल एक सा नहीं होगा तो पकड़ प्रॉपर नहीं आएगी। तो डिस्क जो हमने खराद वाले के पास में कट लगने के लिए भेज दिए हैं। और पैड जो हैं क्योंकि पूरे पूरे माल के हैं अभी और बिल्कुल नए पैड हैं, एक महीना पहले ही पड़े थे अभी। तो ये पैड जो हैं, हम डिस्क पैड जो हैं रेगमाल से अच्छे तरीके से घिस के इसका जो टेपर है, इसका जो फेस है वो एक सा बना लेंगे। और डिस्क जो है खराद पर एक सी होकर आ जाएगी, तो इसकी पकड़ जो है ब्रेक की बिल्कुल सही आने लगेगी। तो इसको अभी हम घिसवा रहे हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो रेगमाल से घिसने के बाद में दोस्तों इसका फेस जो है वो एक सा हो जाता है। तो अभी हम रेगमाल से घिसवा रहे हैं आपके सामने। और फाइनली दोस्तों इसकी जो ब्रेक डिस्क रोटर है ये हमने खराद मशीन पर भेजकर इसको फ्रेश करवा लिया है। इसका जो फेस है बिल्कुल एक सा करवा दिया है। और इस कंडीशन में दोस्तों जब ब्रेक डिस्क पर ज़्यादा लाइनिंग बन जाती है तो डिस्क को जो है सर्विस सेंटर पे चेंज कर देते हैं। और एक डिस्क की अगर प्राइस की बात करें तीन हज़ार पाँच सौ रुपये की एक है, और ये दोनों डिस्क जो है करीब सात हज़ार रुपये की। तो ये दोनों डिस्क जो है हमने खराद कराकर सिर्फ छः सौ रुपये में, यानी इसका जो खराद का खर्चा गया वो छः सौ रुपये गया। छः सौ रुपये में दोनों डिस्क बिल्कुल नई हो गई और अब ये बढ़िया काम करेंगी।
तो ये डिस्क जो है दोस्तों हमने छः सौ रुपये में रेडी कर दी। और इसके जो डिस्क पैड हैं ये भी बदले जाने थे, लेकिन इसको हमने घिसकर एक सा कर दिया, तो डिस्क पैड के पैसे भी जो है वो बच गए दोस्तों। डिस्क पैड जो है इसके दोस्तों वो भी करीब करीब महिंद्रा के ओरिजिनल की अगर बात करें तो करीब पाँच हज़ार रुपये के डिस्क पैड आते हैं। तो पाँच हज़ार रुपये वो बच गए डिस्क पैड के। और डिस्क डिस्क की अगर बात करें तो सात हज़ार रुपये डिस्क, यानी पाँच और सात बारह हज़ार रुपये कस्टमर के बच गए। और इसकी लिंक रॉड है, इसकी लिंक रॉड हमने नहीं डाली है। और हमने जो इसके सब फ्रेम जो है पूरा वो नीचे वाला साफ़ करवा दिया है। और इसके बैलेंस रॉड के जो बुश हैं जो अंदर की साइड में यहाँ पर लगे हुए हैं, जो दो रबड़ होती हैं, तो ये दोनों हमने नहीं डलवा दी हैं। तो ये अभी पूरा काम हो गया। और इसका क्लच का जो काम है वो हमने करवा दिया इसका। तो क्लच का हमने वीडियो आपको नहीं दिखाया क्योंकि ऑलरेडी हमारे चैनल पे क्लच के कई सारे वीडियो पड़े हुए हैं एक्स you we के। और इसके जो रियर डिस्क पैड हैं दोस्तों, तो रियर डिस्क जो है वो भी हमने खुलवा दिए हैं। तो रियर disc rotor जो है ये काफ़ी ख़राब हो चुकी हैं और इनमें काफ़ी गहरे गड्ढे बन गए हैं और ये पहले से ही बहुत ज़्यादा पतली होती हैं, इसकी थिकनेस जो है वो बहुत कम होती है। और अभी ये गड्ढे ज़्यादा बन गए तो अभी क्या होगा कि इसमें अगर हम इसे खराद करा देंगे तो खराद कराने के बाद में इसमें अभी जगह भी कम है तो और ज़्यादा पतली हो जाएगी। हालांकि पीछे वाली डिस्क भी खराद से काम चल जाता है, लेकिन उस कंडीशन में जब ये डिस्क बहुत ज़्यादा ना कटी हो। लेकिन इसमें क्या हुआ है, ये एक बार मेरे ख्याल से पहले कभी कट लग चुका है और अभी ये सेकंड बार कट लगने की गुंजाइश में है नहीं, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे गड्ढे बन गए हैं। तो ये डिस्क हमने नई मंगवा ली है और नई डिस्क जो है बाजू में रखी है। पुरानी वाली डिस्क आपको दिखा रहे हैं हम। पुरानी वाली डिस्क में ज़रा भी गुंजाइश नहीं है कि अब हम इसे खराद करा दें, क्योंकि खराद कराने के लिए काफ़ी सारा माल जो है इस पे से काटना पड़ेगा। इसका फेस आपको दिख रहा होगा, काफ़ी गड्ढे हैं। और इसको एक सा करने के लिए खराद मशीन पर जब लगाएंगे तो काफ़ी पहले इसका जो ऊपर का जो टेपर है ये पूरा काटना पड़ेगा और उसके बाद में फिर फ्रेश करना पड़ेगा। तो फिर ये बहुत ज़्यादा पतली हो जाएंगी और बहुत ज़्यादा पतली पतली जो डिस्क हो जाती है तो फिर वो टूटने का भी डर रहता है, क्योंकि ब्रेक जब कभी भी हम लगाते हैं गाड़ी में तो ब्रेक की पकड़ बहुत हाई आती है और ब्रेक डिस्क अगर बहुत ज़्यादा कमज़ोर होती है तो डिस्क टूट जाती है। तो इसलिए इसको ख़राब नहीं करा सकते, ये बहुत ज़्यादा पतली है। और ये जो नई डिस्क प्लेट है जो आपको दिखा रहे हैं, इसकी थिकनेस आप देख सकते हैं। इसकी थिकनेस जो है, क्योंकि ये तो अभी नई डिस्क है तो नई डिस्क की थिकनेस जो है, इसकी मोटाई जो है वो ठीक है। और इस पर हम नए डिस्क पैड लगवा देंगे और दोनों नई डिस्क जो है ये लगवा देंगे तो हमारे जो चारों पहियों के ब्रेक हैं उसका पकड़ जो है प्रॉपर आने लगेगी। तो फाइनली हमने डिस्क जो है नई वाली लगवा दी है इसके अंदर, पीछे वाली जो रियर डिस्क कहलाती हैं। और इसके जो डिस्क पैड हैं ये भी हमने टी वी एस के लगाए हैं दोस्तों, टी वी एस के ओरिजिनल। तो टी वी एस के जो डिस्क पैड लगाए हैं दोस्तों लगभग नौ सौ रुपये के हैं, तो ये भी बहुत कम पैसों में काम हो गया। और डिस्क एक है करीब सत्ताईस सौ पचास रुपये की, तो दोनों डिस्क भी हमने नई डाल दी।
तो दोस्तों फाइनली सभी काम हमने इस गाड़ी में करवा दिया है, जैसे कि इसका क्लच का काम भी हुआ था इस गाड़ी में, और इसमें चारों पहियों के जो ब्रेक का काम हुआ था। खास करके ये गाड़ी हमारे पास ब्रेक के लिए आई थी, क्योंकि अभी थोड़ा टाइम पहले ही ब्रेक कराए थे और ब्रेक में मज़ा नहीं आया। फिर हमारी यूट्यूब वीडियो देखी और हमारे पास भाई ये गाड़ी लेकर आए थे सिकंदराबाद से, हमारे यूट्यूब वीडियो देखकर आए थे। ठीक है भाई, आराम से पहुँचो। तो ये हमारे पास में आए थे सिकंदराबाद से, जो कि बुलंदशहर के पास में है और गाज़ियाबाद के पास में है। तो सभी काम हमने कर दिए और ये लोग जा रहे हैं अपने घर।